हेलो एवरीवन सो अक्सर हम जब शॉपिंग के लिए जाते हैं और हम जब कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो हम हमेशा उस प्रोडक्ट का expiry date चेक करके ही उसको खरीदते हैं। बिना expiry date दिए हम शायद ही कोई चीज़ खरीदते हैं मार्केट से। बट जब आपके घर पे cylinder आता है या जब आप cylinder खरीदते हो तो क्या आप उसका भी expiry date चेक करते हो? क्या आपको पता भी है कि cylinder का भी अपना एक expiry date होता है? यस, आपने बिल्कुल सही सुना, cylinder का भी expiry date होता है और हम उसको चेक भी कर सकते हैं। तो अगर आपको cylinder का expiry date चेक करना नहीं आता तो इस वीडियो के बाद आपको जरूर आ जाएगा। सो काइंडली इस वीडियो को पूरा देखें। तो आइए मैं आपको बताऊं कि cylinder का expiry date आप कैसे चेक कर सकते हो। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि जो cylinder है उसके ऊपर इस पे एक कोड लिखा रहता है, जहाँ पे एक लेटर होता है और एक नंबर होता है। तो वो जो नंबर है वहाँ पे वो ईयर को रिप्रेजेंट करता है और जो लेटर है वहाँ पे वो मंथ्स को रिप्रेजेंट करता है। मैं आपको डिटेल्स में बताती हूँ। सो नॉर्मली cylinder के कोडिंग में चार लेटर्स यूज होते हैं, ए, बी, सी और डी। जो लेटर ए है वो first three months of the year को रिप्रेजेंट करते हैं, letter B second three month, letter C उसके बाद के तीन मंथ को, और लास्टली लेटर डी उसके बाद के लास्ट थ्री मंथ्स को रिप्रेजेंट करते हैं। लेटर ए रिप्रेजेंट करेगा जनवरी, फरवरी, मार्च, लेटर बी रिप्रेजेंट करेगा अप्रैल, मई, जून, लेटर सी रिप्रेजेंट करेगा जुलाई, अगस्त, सितंबर और लेटर डी रिप्रेजेंट करेगा अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर। तो अगर आपके cylinder पे लिखा हुआ है डी ट्वेंटी थ्री, तो twenty three goes for the year और डी का मतलब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। तो इस तरीके से आप cylinder का expiry date चेक कर सकते हो। बट अगर आपको cylinder मिला है बी ट्वेंटी थ्री, तो बी का मतलब हो गया second quarter of the year, ठीक है, और ट्वेंटी थ्री वो ईयर ऑलरेडी चला जा चुका है, मतलब वो डेट एक्सपायर हो चुका है। और हाँ, एक चीज मैं आपको और कहना चाहूंगी, और हाँ एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगी कि काफी लोग ऐसा बोल रहे हैं कि जो एक्सपायर्ड cylinder है वो यूजुअली बहुत जल्दी ब्लास्ट हो जाता है, या इसका ऐसा भी कोई मतलब नहीं है कि उसके अंदर जो गैस है वो खराब हो चुका है। इसका ऐसा कोई भी मतलब नहीं है। उसका मतलब ये है जो ऑयल कंपनीज है वो हर एक cylinder का टेस्टिंग के लिए एक टाइम फिक्स करती है। ओके, तो अगर आपका जो cylinder है और उसमें जो डेट है वो ऑलरेडी जा चुका है, तो इसका मतलब ये है कि उस cylinder का टेस्टिंग का टाइम आ चुका है। It will go to the company, to the oil company, फिर वहां पे उसकी टेस्टिंग होगी। टेस्टिंग होने के बाद वो उसका और आगे का डेट बढ़ा देंगे, फिर उसको उस पर लगा के फिर वो cylinder को मार्केट में वापस से प्लेस कर देंगे। और हाँ, अगर आपके घर पे ऐसा कोई एक्सपायर्ड cylinder आता है तो आप कॉन्फिडेंटली उसको बोल सकते हैं कि ये आपको नहीं चाहिए और आप उसके बदले दूसरा cylinder मांग सकते हो। I guess आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया हो एंड आपके लिए काफ़ी यूजफुल भी होगा, because ये हाउस होल्ड का इन्फॉर्मेशन है और लेडीज़ घर पे एक, uh, अक्सर cylinder ऐसे रिसीव करते रहती हैं, तो I guess ये काफ़ी यूजफुल होगा आप लोगों के लिए। और अगर आपको मेरा वीडियो ये पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें। Thank you so much.